दोस्तों, इस वीडियो में शुरू करने वाले हैं हम लोग 16 नंबर क्वेश्चन से। लेसन नंबर ग्यारह पढ़ रहे हैं ना तो उसका 16 नंबर से क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सोलहवा क्वेश्चन सुनिएगा। कह रहा है कि एक धात्विक छड़ की लंबाई जीरो डिग्री सेल्सियस पर पाँच मीटर है तथा 100 डिग्री सेल्सियस पर पाँच दशमलव जीरो एक मीटर है, हो जाती है। धातु का आयतन प्रसार गुणांक होगा। धातु का आयतन प्रसार गुणांक किससे दिखाते हैं इसको? किससे दिखाते हैं? गामा से, यानी इसी का मान पूछ रहा है, गामा का। तो लेकिन दिया है हम लोग का क्या? लंबाई दिया है। भाई आयतन प्रसार गुणांक कहेगा तो हम लोग को आयतन चाहिए। आयतन प्रसार गुणांक बराबर क्या होता है? ना तो delta V upon V into delta T, यानी आयतन चाहिए, लेकिन दिया है क्या? लंबाई। तो लंबाई दिया तो हम लोग रेखीय प्रसार गुणांक निकाल लेते हैं, और उसके बाद तो रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन प्रसार गुणांक में संबंध होता ही है। क्या होता है? तो अल्फा संबंध टू बीटा संबंध थ्री गामा, यही संबंध होता है ना किसमें? अल्फा बीटा गामा में, यानी रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन प्रसार गुणांक। तो यहीं से हम लोग क्या करेंगे, अल्फा बराबर थ्री गामा करके निकाल देंगे, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं पहले क्या, रेखीय प्रसार गुणांक। देखिए दिया है हम लोग को, उसकी प्रारंभिक लंबाई दिया है, यानी T1 पर, यानी जीरो डिग्री सेल्सियस पे उसकी लंबाई कितनी है, तो पांच मीटर है। कह रहा है कि यदि इसका ताप बढ़ा के कितना कर दिया जाए, 100 डिग्री सेल्सियस कर दिया जाए, तब इसकी जो लंबाई हो जा रही है, यानी लंबाई बढ़ के मान लीजिए L1 और L2 कितनी हो जा रही है, तो पाँच दशमलव जीरो एक मीटर हो जा रही है। तो निकाल लें, डेल्टा टी निकाल ले और डेल्टा एल निकाल लें तो कितना आ जाएगा, तो 100 माइनस जीरो बराबर 100 आ गया। Delta T, T two minus T one कर दें, और डेल्टा एल क्या हो जाएगा, तो five point zero one minus five बराबर कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो एक। इतना सबको समझ में आया? चलिए अब देखिए, जो रेखीय प्रसार गुणांक होता है वो होता है डेल्टा एल बटा में एल डेल्टा टी होता है। एल का मान कितना है हम लोग का, जीरो दशमलव जीरो एक डेल्टा एल का मान। एल का मान कितना है, पांच, यानी प्रारंभ में यहाँ पे प्रारंभिक आयतन लिखते हैं। फिर डेल्टा की, की डेल्टा टी कितना है, तो सौ। अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करिए, देखिए ऊपर से ऊपर नीचे सौ से गुणा करेंगे तो हो जाएगा एक बटा पांच और गुणे दस की पावर माइनस फोर हो जाएगा। कैसे, ऊपर सौ से गुणा करेंगे नीचे, नीचे सौ से गुणा करेंगे दस हजार हो जाएगा। दस हजार को लिख सकते हैं दस की पावर फोर, और दस की पावर फोर को ऊपर ले जाएंगे दस की पावर माइनस फोर होगा। इतना क्लियर है। अब इसको देखिए करेंगे सॉल्व तो कितना आ जाएगा, अल्फा बराबर आ जाएगा आपका कितना, तो जीरो दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस फोर। इतनी सबको समझ में आई बातें।
दशमलव को उधर ले जाना है, इधर ले जाना है, तो क्या करेंगे भाई, दशमलव में मैंने बताया कि जब बाएँ से दाएँ ले जाते हैं तो उसकी घात में वृद्धि होती है, वो भी ऋणात्मक वृद्धि होती है। क्या होती है ऋणात्मक वृद्धि? तो दो गुणे दस की पावर माइनस फोर में कैसी वृद्धि होगी, तो ऋणात्मक वृद्धि होगी। तो ए अल्फा बराबर कितना आ जाएगा, दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव। इतना क्लियर है। तो ये आ गया हम लोग का क्या, रेखीय प्रसार गुणांक। क्या आ गया, रेखीय प्रसार गुणांक। लेकिन होता क्या है, जो रेखीय प्रसार गुणांक होता है, संबंध होता है उसका आयतन प्रसार गुणांक में, तो रेखीय प्रसार गुणांक फिर टू बीटा, यानी यहाँ पे सॉरी ऐसे नहीं होता है, देखिए ऐसे होता है, यानी रेखीय प्रसार गुणांक ये हो गया, ये बीटा हो गया क्षेत्रीय प्रसार गुणांक, और ये गामा हो गया रे, ए, क्या आयतन प्रसार गुणांक। तो ये एक संबंध है, दो संबंध है, तीन का अनुपात होता है। मतलब जो बीटा है यानी जो क्षेत्रीय प्रसार गुणांक करता है वो होता है टू अल्फा, मतलब जो बीटा यानी क्षेत्रीय प्रसार गुणांक होता है रेखीय प्रसार गुणांक का दो गुना होता है। फिर वैसे ही गामा निकाले तो वो होता है, यानी यहाँ पे अल्फा अल्फा लगा देते हैं, ठीक है, अल्फा अल्फा बीटा हो जाएगा टू बी टू अल्फा और गामा हो जाएगा थ्री अल्फा। तो गामा बराबर कितना हो जाएगा, थ्री अल्फा। अब इसी पे अल्फा का मान रख दीजिए तो गामा बराबर है थ्री अल्फा। तो चलिए अल्फा का मान कितना है, दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव, तो गुणा करेंगे तो दो तिया छह गुणे दस की पावर माइनस फाइव डिग्री प्रति सॉरी प्रति डिग्री सेल्सियस, प्रति डिग्री सेल्सियस। तो ये हो गया आयतन प्रसार गुणांक, कितना आया, छह गुणे दस की पावर माइनस पांच डिग्री प्रति सेल्सियस। चलिए ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन मिलाइए, सोलह का ऑप्शन नंबर सी, छह गुणे दस की पावर माइनस फाइव प्रति डिग्री सेल्सियस, आपका ऑप्शन नंबर सी क्या कर गया, मैच कर गया। तो ये रहा सोलह नंबर का क्वेश्चन, समझ में आया होगा तो इसको नोट करिएगा, और समझ में नहीं आया तो वीडियो को रिवर्स करके उसको पुनः आप लोग देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। बस फार्मूला का खेल था और कुछ नहीं। नोट करिए, बढ़ते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन के। तो सुनिएगा सत्रह नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि तांबे की आयताकार प्लेट में एक गोल छेद किया गया है, प्लेट को गर्म करने पर छेद का आकार होगा कैसा होगा। जैसे सत्रह नंबर का क्वेश्चन है तो ये कह रहा है कि एक आयताकार क्या है, तांबे की प्लेट है और इसमें एक गोल छेद किया गया है, और कह रहा है कि इसको जब गर्म करेंगे तो इस छेद का आकार क्या होगा, घटेगा कि बढ़ेगा कि सेम ऐसे ही रहेगा, यानी बराबर ही रहेगा। इतना बड़ा है ना, जैसे घटेगा बढ़ेगा बराबर ही रहेगा, और या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तीन ऑप्शन दिया है, इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा, आपको लगेगा कि जैसे गर्म करेंगे तो इसमें क्या होगा, प्रसार होगा, तो ये छेद क्या होगा, बंद हो जाएगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्या होता है, इसका आकार और बढ़ता है। क्या होता है भाई, प्लेट है तो इसमें क्या होगा, क्षेत्रीय प्रसार गुणांक होगा। क्षेत्रीय प्रसार गुणांक होता है, ये क्या होगा, धीरे धीरे बढ़ेगा, यानी इस छिद्र का आकार क्या होगा, बढ़ेगा। आप देखे होंगे लोहारों के पास, यानी कोई भी ऐसे खोखला बेलनाकार चीज को गर्म करते हैं तो उसका क्या होता है, गर्म करते हैं तो इसका आकार बढ़ जाता है। अब ये थोड़ी कि इधर बढ़ेगा इधर भी बढ़ेगा तो ये छोटा हो जाएगा, ऐसा नहीं ना होता है। इसका क्या होता है, आकार बढ़ता है। तो ऑप्शन नंबर जो आपका बी है वो क्या है, करेक्ट है। क्या हो जाएगा कि इसका जो छिद्र है और क्या हो जाएगा, थोड़ा सा बढ़ जाएगा, यानी उसका आकार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, घटेगा नहीं। ठीक है, बातें सबको समझ में आई ना? समझ और लग रहा होगा कि भाई कैसे होगा ऐसा, लेकिन होता घटता नहीं है, बढ़ता ही है। इतना क्लियर है ना? चलिए देखते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन। कह रहा है कि लोहे का क्षेत्रीय प्रसार गुणांक इतना दिया है, लोहे का रेखीय प्रसार गुणांक होगा। सिंपल सी बात वही अठारह नंबर का क्वेश्चन में इसका क्षेत्र क्षेत्र अरे सॉरी क्षेत्रीय प्रसार गुणांक दिया है, कितना दिया है, तो जीरो दशमलव जीरो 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 सोलह, जीरो दशमलव जीरो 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 सोलह प्रति डिग्री सेल्सियस दिया है। कह रहा है कि रेखीय प्रसार गुणांक होगा, तो रेखीय प्रसार गुणांक और बीटा क्षेत्रीय प्रसार गुणांक में क्या आता है संबंध, बीटा बराबर टू अल्फा होता है। अल्फा का मान पूछ रहा है, इसका मतलब हो जाएगा बीटा अपान टू। बीटा का मान रख दीजिए जीरो दशमलव जीरो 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 सोलह बटा में दो, कटाएँगे तो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो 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 आठ डिग्री प्रति डिग्री सेल्सियस। ये हो जाएगा आपका क्षेत्रीय प्रसार गुणांक। ऑप्शन की बात कर ले अठारह का तो क्या हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ठीक है, जीरो दशमलव जीरो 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 आठ प्रति डिग्री सेल्सियस। इतना बात है सबको समझ में आई। यानी जो संबंध होता है मैंने बताया ना वहां पे, अल्फा बीटा गामा में एक दो तीन का संबंध होता है, और सबके आगे अल्फा अल्फा लगा दीजिए इसे। बीटा बराबर टू अल्फा हो जाएगा, गामा बराबर थ्री अल्फा हो जाएगा, अल्फा तो अल्फा रहता ही है। इतनी बातें सबको समझ में आई। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हुआ अठारह का, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हुआ। तो चलिए देखते हैं बीस नंबर का क्वेश्चन। सुनिएगा क्या कह रहा है। कह रहा है कि रेल के पटरियों के उत्तराखंडों के बीच जगह छोड़ी जाती है क्योंकि, यानी जो रेल की पटरियां होती हैं उनके बीच, यानी जहां पे जोड़ होता है उसके बीच खाली स्थान छोड़ा जाता है, क्यों? तो ये मैंने पहले भी बता चुका है कि रेल की पटरियाँ होती हैं तो उनके बीच खाली स्थान छोड़ा जाता है जब जोड़ आता है तो। क्यों छोड़ा जाता है भाई? तो गर्मियों के दिने दिनों में इस पे क्या पड़ेगा? ताप पड़ेगा। और इन पे ताप पड़ेगा तो क्या होगा? ये तो लंबाई है तो इसमें रेखीय प्रसार गुणांक होगा ना, और रेखीय प्रसार गुणांक होगा तो इसलिए इसके बीच जगह छोड़ा जाता है कि इसका रेखीय प्रसार गुणांक हो सके, नहीं तो जगह नहीं छोड़ा जाएगा तो रेखीय प्रसार गुणांक होगा तो क्या होंगी, पटरियाँ टेढ़ी मेढ़ी हो जाएँगी। तो इसके बीच जो खाली स्थान छोड़ा जाता है, क्यों छोड़ा जाता है? तो रेखीय प्रसार गुणांक को होने के लिए। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? लोहे के छोटे खंड बनाना सरल है, नहीं भाई। छोटे खंड मजबूत होते हैं, नहीं। इससे पटरियों को उष्मीय प्रसार के लिए स्थान मिल जाता है। इसको क्या होगा, पटरियों को रेखीय प्रसार गुणांक के लिए क्या हो जाएगा, स्थान मिल जाएगा, यानी थोड़ी थोड़ी फैल सकती हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? सी सही है। इतनी बात सबको समझ में आई, ये ऑप्शनल था। चलिए इक्कीस नंबर का सवाल सुनिए। इक्कीस नंबर वाला क्या कह रहा है? कह रहा है कि 100 डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने पर छड़ की लंबाई 0.2 परसेंट बढ़ जाती है, छड़ के पदार्थ का रेखीय प्रसार गुणांक होगा। ताप दिया है कितना, डेल्टा टी का मान दिया है 100 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर, ठीक। डेल्टा एल का भी मान दे दिया है कितना, तो 0.2 परसेंट, इसको करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव दो बटा में सौ, या इसको लिख सकते हैं जीरो दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस दो। इतना बढ़ाने पे क्या हो जा रहा है, इतना डिग्री सेल्सियस पे इतना हो रहा है, रेखीय प्रसार गुणांक पूछ रहा है, ठीक। तो चलिए रेखीय प्रसार ये एल होगा कितना, एल का ही हो रहा है ना, एल का ही दो परसेंट बढ़ रहा है ना, एल का, एल का दो परसेंट, तो यहाँ पे एल रहेगा ऐसे, ठीक है। अब रेखीय प्रसार गुणांक निकालिए तो क्या हो जाए, रेखीय, रेखीय प्रसार गुणांक बराबर क्या होता है, डेल्टा एल बटा एल डेल्टा टी होता है। चलिए डेल्टा एल का मान रखिए जीरो पॉइंट टू गुणे दस की पावर माइनस टू एल बटे में एल, प्रारंभिक एल ही है, और डेल्टा टी का मान सौ, एल से एल कैंसिल हुआ हुआ। अब दस की पावर माइनस दो, इसको भी लिख सकते हैं ना, यानी इसे सौ को लिख सकते हैं दस की पावर दो, सॉरी दस की पावर दो। अब इसको ऊपर ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा, तो जीरो दशमलव दो और गुणे दस की पावर माइनस दो पहले से है, और ये भी दो जाएगा तो माइनस दो होगा, तो माइनस दो माइनस दो माइनस चार, तो जीरो दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस चार डिग्री प्रति डिग्री सेल्सियस, प्रति डिग्री सेल्सियस। तो चलिए बीस इक्कीस का ऑप्शन की बात करें, दो गुणे दस की पावर माइनस फोर, दो गुणे दस की पावर माइनस फोर, दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव, दो गुणे दस की पावर माइनस फोर और तीन गुणे दस की पावर फाइव दिया है, यानी इसको चेंज कर दिया है। तो क्या हो जाएगा भाई, चेंज करेंगे तो पहले जैसे ही दशमलव को उधर ले जाएँगे तो घात में ऋणात्मक वृद्धि होगा तो कितना हो जाएगा, दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव होगा। माइनस फोर है उसमें ऋणात्मक वृद्धि होगा मतलब माइनस वन की वृद्धि होगी तो माइनस फोर और माइनस वन माइनस फाइव। तो इसका ऑप्शन नंबर अब मैच कराइए, दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव आपका ऑप्शन नंबर ए, आपका ऑप्शन नंबर ए क्या है, करेक्ट है। यानी अल्फा बराबर कितना आएगा, दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव प्रति डिग्री सेल्सियस। आपका ऑप्शन नंबर ए क्या है, अल्फा ए, अल्फा बराबर ए, ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका सही है। चलिए इक्कीस हो गया, नोट करिएगा इसको, बस फार्मूला है आपका। बाईस नंबर सुनिएगा, थोड़ा मजेदार है, ये भी मजेदार नहीं फार्मूला ही है सेम। तो क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक वृत्ति लोहे की हाल की आंतरिक परिधि 25 डिग्री सेल्सियस पर 200 सेंटीमीटर है। हाल को 200.48 सेंटीमीटर परिधि के एक लकड़ी के पहिए पर चढ़ाने के लिए गर्म करना होगा, गर्म करना होगा, यानी डेल्टा टी का मान पूछ रहा है। उसका उसका दिया है अनुदैर्ध्य रेखीय प्रसार गुणांक का मान रखना है एक दशमलव दो जीरो गुणे दस की पावर माइनस फाइव प्रति डिग्री सेल्सियस, प्रति डिग्री सेल्सियस। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए भाई, उसकी परिधि पहले इतना दिया है, फिर इतना करना है, इसका मतलब उसका जो प्रारंभिक लंबाई है वो तो 200 है, उसको करना है दो सौ दशमलव चार आठ, यानी उतना गर्म करके उतना करना है। यानी जो उसकी प्रारंभिक लंबाई L बराबर दिया है 22 नंबर क्वेश्चन में दिया है 200, फिर जो L2 करना है उसको गर्म करके इतना करना है तभी तो चढ़ेगा। यानी जो डेल्टा L का मान निकल के आ जाए कितना हो जाएगा, दो सौ दशमलव चार आठ माइनस दो सौ बराबर कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तो परिधि है ना, तो परिधि को मान लीजिए कुछ भी से दिखा देते हैं, एल वन एल टू से नहीं, परिधि को परिधि लिख दे रहे हैं, ठीक ना। परिधि ये क्या है, प्रारंभिक परिधि है, अंतिम प्र, अंतिम क्या आ जाएगा, अंतिम परिधि ये है, तो परिधि में परिवर्तन यानी डेल्टा परिधि, ठीक ना, डेल्टा परिधि समझ जाइए, डेल्टा परिधि यानी परिधि में परिवर्तन कितने का हो रहा है, तो दो दशमलव चार आठ माइनस दो सौ दशमलव जीरो दशमलव आठ माइनस करेंगे तो जीरो दशमलव चार आठ सेंटीमीटर की क्या हो रही है, इसके परिधि में परिवर्तन हो रहा है। इतना क्लियर है। इसका दिया है कि इसका जो प्रसार गुणांक दिया है, प्रसार गुणांक दिया है वो उसको दे रखा है कितना, तो एक दशमलव दो जीरो गुणे दस की पावर माइनस फाइव प्रति डिग्री सेल्सियस। डेल्टा टी का मान पूछ रहा है, तो प्रसार गुणांक बराबर क्या होता है, प्रसार गुणांक, अब वो अनुदैर्ध्य हो रेखी हो जो भी हो, तो ये अनुदैर्ध्य है तो लिख लेते हैं भाई, अनुदैर्ध्य रेखी प्रसार गुणांक, अनुदैर्ध्य प्रसार गुणांक यानी कोई भी प्रसार गुणांक हो तो क्या होता है, परिवर्तन बटे में प्रारंभिक जो होता है वो, उसके बाद से डेल्टा टी, यानी हो जाएगा परिधि में परिवर्तन, परिधि में परिवर्तन या वृद्धि कितने का हो रहा है बटा में प्रारंभिक परिधि, प्रारंभिक परिधि और गुणे डेल्टा टी। डेल्टा टी का मान पूछे तो डेल्टा टी यहाँ पे चला जाएगा, प्रसार गुणांक वहां पे चला आएगा, तो डेल्टा टी बराबर क्या हो जाएगा, परिधि में परिवर्तन जीरो दशमलव चार आठ बटे में प्रारंभिक परिधि कितना है भाई, दो सौ है, तो दो सौ और गुणे रेखी प्रसार, इसका जो प्रसार गुणांक दिया है वो कितना दिया है, तो एक दशमलव दो जीरो गुणे दस की पावर माइनस फाइव। अब इसी को कैलकुलेट कर दीजिए, इसी को कैलकुलेट कर दीजिए तो आपका आ जाएगा कितना, इसी को कैलकुलेट कर देंगे तो आ जाएगा आपका बाईस है ना, कैलकुलेट करेंगे जीरो दशमलव चार आठ बाईस लिखे ना, हाँ बाईस नंबर का क्वेश्चन है, जीरो दशमलव चार आठ डिवाइड कर दे रहे हैं दो से, सॉरी दो से तो ऐसे भी कटा देंगे, दो सौ से भाग कर रहे हैं एक ही बार, भाग करने के बाद फिर भाग कर रहे हैं एक दशमलव दो जीरो से, एक दशमलव दो जीरो से, और फिर दस की पावर माइनस फाइव है तो प्लस फाइव हो जाएगा, यानी एक लाख से गुणा कर दें तो आ जाएगा आपका दो सौ, यानी आ जाएगा दो सौ डिग्री सेल्सियस, यानी दो सौ आएगा। इसको पूरा आप लोग कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, दो सौ, कितना आएगा, दो सौ। मतलब कैलकुलेट करने क्या है, इसमें से यहाँ पे दो स्थान दशमलव हटाना है ना, तो क्या करिए कि यहाँ से दो यानी दस की पावर माइनस फाइव है तो दस की पावर इसको लिख सकते हैं, दस की पावर माइनस फाइव को लिख सकते हैं ना, दस की पावर तीन गुणे दस की पावर माइनस दो। आइए माइनस दो को ऊपर लेके जाएंगे तो वो दशमलव को हटा देगा, और दशमलव को हटा देगा तो फिर क्या करना पड़ेगा, वहीं कैसे भी करेंगे तो आ जाएगा, यानी कैलकुलेट करेंगे तो इतना आ जाएगा, ठीक ना, दो सौ डिग्री सेल्सियस। आपको कैलकुलेट करना होगा तो वैसे तोड़ दीजिएगा, कट जाएगा। फिर ये एक स्थान पे दशमलव है नीचे ना, तो फिर ऊपर से दस से गुणा करेंगे, नीचे दस से गुणा करेंगे तो दशमलव हट जाएगा। फिर कटाएंगे तो बारह चौक अड़तालीस, फिर चार से कटाएंगे तो पाँच चौके बीस, पचास ऐसे आएगा। और फिर डिवाइड करेंगे तो पाँच दूना दस, ऐसे दशमलव का मतलब करते करते पूरा वो जो घात है ना खत्म हो जाएगा। इतना क्लियर है। बात कर लेते हैं किसकी, ऑप्शन की, तो कौन सा सही हो जाएगा, बाईस का option number 200 degree Celsius, option number A, option number A क्या कर गया आपका मैच कर जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन कौन सा सही हो गया, ए। इतना क्लियर है तो नोट करिएगा, इसको नोट करिएगा बाईस नंबर को। फिर बढ़ते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तेईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे तो इसको नोट करिए।
समझिएगा तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि तांबे की एक प्लेट का ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर क्षेत्रफल दो मीटर स्क्वायर है। प्लेट को 40 डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर उसका क्षेत्रफल में वृद्धि होगी। तांबे का रेखीय प्रसार गुणांक यानी अल्फा बराबर दिया है कितना? ज़ीरो दशमलव ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 सोलह इतना दिया है। तो भाई कितना हो जाएगा इसका रेखीय प्रसार गुणांक कितना होता है? टू अल्फा होता है ना, इतना सबको मालूम है। तो, तो टू गुणे ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 सोलह रख दे तो आ जाएगा सोलह दूना बत्तीस, यानी ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 बत्तीस डिग्री प्रति सेल्सियस, अरे प्रति डिग्री सेल्सियस बीटा का माना जाएगा। अल्फा बराबर दिया तो बीटा निकाल सकते हैं। क्षेत्रीय प्रसार ही गुणांक पूछ रहा है, दिया है ना, पूछ रहा है मतलब जिक्र किया उससे कि क्षेत्र क्षेत्र क्षेत्रफल में वृद्धि होगा, वृद्धि की बात कर रहा है। तो क्षेत्रफल यानी बीटा से बात कर रहा है, तो बीटा बराबर निकाल लिए अल्फा द्वारा। अब देखिए इसका प्रारंभिक यानी जो दिया है एरिया वो दिया है कितना, दो मीटर। डेल्टा ए का मान क्या कर रहा है, पूछ रहा है। टी बराबर दिया है कितना, चालीस डिग्री सेल्सियस। तो अब बीटा बराबर क्या होता है, डेल्टा ए बटा में ए डेल्टा टी होता है ना, ए डेल्टा टी होता है। डेल्टा टी का सॉरी डेल्टा ए का मान निकालना है तो डेल्टा ए बराबर क्या हो जाएगा, बीटा गुणे ए गुणे डेल्टा टी हो जाएगा। अब सबका मान रख दीजिए तो बीटा का मान है ज़ीरो दशमलव ज़ीरो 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 तीन दो गुणे ए का मान कितना है दो गुणे डेल्टा टी का मान कितना है चालीस। इसी को सोल्व करिए, इसी को सोल्व करिए, चार दूना आठ अस्सी हुआ, इतना क्या हो गया अस्सी। अब अस्सी का इसमें गुणा करेंगे तो अस्सी का इसमें गुणा करेंगे तो आठ दूना <coughs> आठ दूना सोलह, एक लगेगा, आठ तरीके चौबीस एक, चौबीस एक, सॉरी चौबीस एक पच्चीस, एक जीरो तो लास्ट में एक जीरो लग जाएगा, लेकिन इधर तो जीरो है ना, एक दो तीन चार, दशमलव कितने स्थान पे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः स्थान पे, तो एक दो तीन चार पाँच छः यानी यहाँ पे आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो दो पाँच छः इतना मीटर स्क्वायर। कितने की वृद्धि हो जाएगी इसके क्षेत्रफल में, तो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो पाँच छः मीटर स्क्वायर की। तो ऑप्शन की बात कर ले, तेईस का ऑप्शन जीरो दशमलव जीरो जीरो दो पाँच छः मीटर स्क्वायर आपका ऑप्शन नंबर बी क्या कर रहा है, मैच कर रहा है। ऑप्शन नंबर बी क्या कर रहा है, मैच कर रहा है। सबको समझ में आया है?
हाँ कुछ था नहीं, बस अल्फा का मान दिया था तो बीटा बराबर टू अल्फा होता है, बीटा का मान निकाल लेंगे, क्योंकि क्षेत्रफल प्रसार, क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं, क्षेत्रफल में वृद्धि की बात कर रहे हैं तो भाई बीटा ही होता है ना, क्षेत्रफल प्रसार गुणांक क्या होता है, बीटा होता है। बीटा बराबर कितना होता है तो delta A upon A delta T होता है। डेल्टा ए का मान ज्ञात करना था, ए का मान दिया था, डेल्टा टी का भी मान दिया था, बस फार्मूले में रखना है, उसका मान निकाल देंगे। कैलकुलेशन करना है, कैलकुलेशन का खेल है, मैथ तो कैलकुलेशन का खेल ही है, ठीक है। फिजिक्स से है, फिजिक्स पढ़ रहे हैं लेकिन कैलकुलेशन करना है मैथ की तरह ही, तो क्या है कैलकुलेशन का सब खेल है, कैलकुलेशन करेंगे, कैलकुलेशन आपका मजबूत होना चाहिए। तो कितना आ गया, जीरो दशमलव जीरो दो पाँच छः मीटर स्क्वायर, और जो कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। तो इसको नोट करिएगा। फिर देखते हैं अगला सवाल चौबीस नंबर का, तो इसे नोट करिए। तो सुनिएगा चौबीस नंबर क्वेश्चन, ठीक ना। चौबीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो कह रहा है कि एक तापमापी पर हिमांक 20 डिग्री सेल्सियस तथा क्वथनांक 150 डिग्री सेल्सियस है, इस तापमापी पर 60 डिग्री सेल्सियस का मान होगा। जैसे तापमापी यंत्र बनाया है ना, सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, तो इसी तरह एक और तापमापी है, उस पे तो हिमांक जीरो सौ होता है, बत्तीस दो सौ बारह होता है, एक अरे दो सौ तिहत्तर और तीन सौ तिहत्तर होता है। ऐसे हिमांक क्वथनांक होते हैं ना। एक अलग हमने क्रिएट किया है क्वेश्चन के अनुसार, प्रश्न के अनुसार कि एक ऐसा तापमापी है जिसका हिमांक, जैसे मान लेते हैं तापमापी टी है जिसका क्या है हिमांक, यानी जो उसका प्रारंभिक यानी टी वन मान ले रहे हैं, वो कितना है 20 डिग्री सेल्सियस, और अंतिम उसका जो है यानी अंत में क्वथनांक कितना है तो 150 डिग्री सेल्सियस है। कह रहा है कि इस तापमापी पे जैसे हम लोग डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में चेंज करते हैं ना कि इतना डिग्री सेल्सियस फ़ारेनहाइट पैमाने पे कितना होगा, तो उसी तरह ये जो तापमापी है इस पे सेल्सियस यानी जो पचास सॉरी साठ डिग्री सेल्सियस है उसका मान कितना होगा इस तापमापी पे, इस तापमापी पे कितना होगा, कितने के बराबर होगा निकालना है। तो जिस तरह हम लोग निकालते हैं ना, सी अपान हंड्रेड बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा में एक सौ अस्सी, फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के बीच निकालते हैं, ये तब की बात है। उसी तरह इस तापमापी का निकालेंगे, तापमापी का निकालेंगे तो यहाँ पे कौन सा ताप घटाते हैं भाई, यानी फ़ारेनहाइट पर बत्तीस होता है और दो सौ बारह होता है ना, यही होता है। यानी ये टी वन है और ये क्या है टी टू है, और इसके बीच कितने भाग होते हैं तो 180 होते हैं, 180 बराबर भाग होते हैं। वो कहाँ से आते हैं तो 212 माइनस बत्तीस यानी T two minus T one करते हैं तभी ना 212 होगा, घटाएंगे और 180 होगा, घटाएंगे दो में से दो जीरो, ग्यारह में से तीन गया आठ, और दो में दो के यहाँ एक ही बचा तो एक, तो 180 कहाँ से आता है तो T two minus T one करते हैं। तो सेम ऐसे ही फार्मूला बनाइए आप, क्या करेंगे, सी बट्टा पांच करेंगे। भाई सेल्सियस पैमाने की बात करें तो सी बट्टा पांच करेंगे, अरे सॉरी सी बट्टा हंड्रेड करिए, हम कटा के नहीं, सी बट्टा हंड्रेड करिए। हंड्रेड कैसे आता है, तो उसका हिमांक इतना जीरो होता है, क्वथनांक सौ होता है, इसको कितने बराबर भागों में बांटा गया है, तो सौ माइनस जीरो बराबर सौ बराबर भागों में बांटा गया, यानी इसको ये टी वन है और ये टी टू है, इसी को घटाते हैं, उसको इतने बराबर भागों में बांटा गया है। इतना क्लियर है। तो सी बटा हंड्रेड हो गया बटा बराबर। अब भाई नया ताप मापी लिए हैं टी, तो टी कर दिए, माइनस करते हैं क्या, उसका प्रारंभिक यानी जो टी वन है शुरू में जो हिमांक होता है उसको माइनस करते हैं, तो इसका हिमांक कितना है, बीस है। फार्मूला बना दे, चलिए फार्मूला बना देते, टी वन है, अब बट्टा, ये बट्टा में जो सौ आया है डिफरेंस ये किसका आता है, तो T two minus T one यानी हिमांक और क्वथनांक के बीच का अंतर होता है ना, तो इसका क्वथनांक कितना है और हिमांक कितना है, यानी कितना हो जाएगा T two minus T one होगा। यही आपका हो गया क्या, फार्मूला बन गया। अब चलिए तो निकाल देते हैं, सी बट्टा क्या हो जाएगा सौ बराबर टी माइनस टी वन का मान कितना है बीस, और इसके बीच कितने खाने होंगे बराबर बराबर, तो डेढ़ सौ में से बीस घटा देंगे ना, यानी डेढ़ सौ में से बीस घटा देंगे तो एक सौ तीस। यहां से जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो सी बराबर अरे सी बटा दस बराबर टी माइनस बीस बटा में तेरह। सी का मान दे रखा है साठ, तो सी के स्थान पे साठ रखिए, दस टी माइनस बीस बटा में तेरह, टी का मान निकालना है, ये कटेगा, तेरह से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह छक अठहत्तर, तो टी माइनस बीस बराबर कितना हो जाएगा अठहत्तर। टी का मान निकालना है तो ये जाके उधर जुड़ जाएगा, तो बीस में अठहत्तर में बीस जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा अंठानबे, तो जो टी आएगा वो कितना आएगा अंठानबे डिग्री सेल्सियस, यानी जो साठ डिग्री सेल्सियस है वो इस पैमाने पे जिसका हिमांक बीस है, क्वथनांक एक सौ डेढ़ सौ, अरे सॉरी डेढ़ सौ है, उस पे कितना होगा अंठानबे डिग्री सेल्सियस होगा। तो ऑप्शन की बात कर ले तो कौन सा ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी अंठानबे डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन नंबर जो डी है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बात सबको समझ में आई है, जो फार्मूला बनाए वो समझ में आया सबको। जिस तरह हम लोगों ने सी और एफ के बीच रिलेशन निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, सी लेते हैं, क्या सेल्सियस पैमाना लेते हैं, उसका जो निकालते हैं कितने बराबर भागों में बांटा गया वो निकालते हैं। वो कैसे निकालते हैं, तो वहीं T one T two minus T one करते हैं, यानी उसका हिमांक और क्वथनांक, क्वथनांक में से हिमांक घटा देते हैं, वहीं उसका बराबर भाग का आता है संख्या की इतने भाग बराबर भागों में बांटा गया है। उसी तरह एफ माइनस, यहाँ पे माइनस जीरो करेंगे ना, हिमांक घटाते हैं तो ज़ीरो करेंगे सी रहेगा। एफ़ पे लेते हैं तो उसका हिमांक बत्तीस होता है तो बत्तीस माइनस करेंगे और फिर इसके क्वथनांक में से हिमांक को माइनस करते हैं तो एक सौ अस्सी आता है। उसी तरह इसका जो नया तापमापी हम लोग बनाना है उसका हिमांक और क्वथनांक दिया है तो सी बटा हंड्रेड तो करेंगे और उस तापमापी को टी माने हैं तो टी और उसका हिमांक घटाते हैं और क्वथनांक में से हिमांक घटा के उसके कितने बराबर भागों में बांटा गया है वो निकालते हैं तो कितने? 130। ऐसे को सॉल्व करेंगे तो आपका टी का मान निकल जाएगा, निकल के आ जाएगा। जैसे इसके बीच निकालते हैं, सी का मान निकाल के फ़ारेनहाइट में निकालते हैं, उसी तरह इसमें रख के टी का, टी के पदों में निकाल देंगे तो टी में कितना आएगा? अंठानवे डिग्री सेल्सियस, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। सबको समझ में आया तो इसे नोट करिए। फिर बढ़ते हैं 25 नंबर क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, पच्चीस, पच्चीस तो क्या है भाई, ये तो देख लीजिए, यहीं पे देख लीजिए, ऑप्शनल है। कह रहा है कि एक पिंड का तापमान सेल्सियस तथा फ़ारेनहाइट थर्मामीटर द्वारा नापा जाता है। फ़ारेनहाइट थर्मामीटर द्वारा मापा गया तापमान होगा सेल्सियस से सदैव कम, सेल्सियस से सदैव अधिक, सेल्सियस के बराबर, या इनमें से कोई नहीं। तो ज़ाहिर सी बात है भाई, सब लोग बता देंगे इसको। 25 नंबर क्वेश्चन है, जो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का फार्मू फ़ारेनहाइट तापमापी है, इसमें संबंध कितने का होता है? कितने का होता है? यहाँ से कटाते हैं तो 20 से कटाते हैं ना, 20 बटे सौ और ये कितना होता है? नौ, बीस, बीस नवा एक सौ अस्सी। कितने का संबंध होता है? पांच संबंध है नौ का। ये एक एक खाने का संबंध होता है, यानी जो डिग्री सेल्सियस पे जो पैमाना एक खाने का बताएगा पांच, वो बताएगा फ़ारेनहाइट पे कितने का? नौ का। तो ऐसे ही अधिक है, यानी इसका मतलब जो फ़ारेनहाइट होगा वो सेल्सियस से, यानी सेल्सियस से सदैव क्या होगा? अधिक होगा। फ़ारेनहाइट पे जो तापमान होगा सेल्सियस से सदैव क्या होगा? अधिक होगा। तो 25 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि सेल्सियस से सदैव अधिक होगा। 25 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? बी। इतना क्लियर है। चलिए 26 का देख लीजिए, 26 नंबर क्वेश्चन, तो इसको मिटाते हैं, फिर देखते हैं 26 नंबर क्वेश्चन। तो इतने को नोट करिए। तो चलिए 26 नंबर का क्वेश्चन सुनते हैं। कह रहा है कि निम्न में से कौन केल्विन स्केल पर माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट की माप है? माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट का माप है, केल्विन पैमाने पे माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस का माप है कौन भाई? तो केल्विन और फ़ारेनहाइट में क्या संबंध है? तो एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर कितना होगा? के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच, यही संबंध होगा ना। एफ का मान दे दिया है कितना? माइनस चालीस, तो रख देते हैं माइनस चालीस माइनस बत्तीस बटा में नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा में पाँच। इतनी सबको समझ में आई। चलिए इसको माइनस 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 प्लस हो जाएगा ना, तो चलिए सीधे गुणा भी करते हैं और घटाते भी हैं, सब कुछ करते चलते हैं। तो चलिए इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस में चालीस जोड़ेंगे सत्तर आ दो बहत्तर, बहत्तर गुणे पांच होगा, वो भी माइनस बहत्तर होगा। इसका गुणा करेंगे तो कितना होगा, तो हो जाएगा नौ के माइनस दो सौ तिहत्तर, इतना होगा। इसको कटा सकते हैं, नौ अट्ठे बहत्तर, तो माइनस आठ गुणे पांच बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, पाँच आठे चालीस, माइनस चालीस बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर। तब के बराबर निकालेंगे तो इधर आएगा तो प्लस में होगा, यानी दो सौ तिहत्तर माइनस चालीस हो जाएगा, प्लस में हो गया, आइए माइनस तीन है। तब के बराबर कितना हो जाएगा, तो घटा दीजिए तो तीन हो जाएगा, फिर तीन हो जाएगा, फिर दो हो जाएगा, यानी दो सौ तैंतीस केल्विन आ जाएगा। दो सौ तैंतीस केल्विन, पच्चीस का दो सौ तैंतीस, अरे सॉरी छब्बीस का दो सौ तैंतीस केल्विन। तो ऑप्शन की बात करें, ऑप्शन की बात करें दो सौ तैंतीस केल्विन, तो ऑप्शन नंबर सी मैच कर रहा है ना आपका छब्बीस का। सबको समझ में आया ये? सबको समझ में आया? कुछ था नहीं, बस एफ का मान दिया था ना माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट, इतना यही संबंध होता है इसमें, क्यू जैसे लग रहा है ना ये, यही संबंध होता है, सबका मान रखना है और आपको सोल्यूशन करेंगे, के का मान निकल के आ जाएगा दो सौ तैंतीस केल्विन। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या है, करेक्ट है। इतना समझ में आया? चलिए और देखते हैं आगे क्वेश्चन सत्ताईस का, जल को 10 डिग्री सेल्सियस से 0 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाता है, इसका आयतन होगा क्या होगा भाई? पहले कम होता है फिर बढ़ता है, या ऑप्शन बी कह रहा है कि पहले बढ़ता है फिर कम होता है, ऑप्शन सी कह रहा है कि लगातार बढ़ता है, ऑप्शन डी कह रहा है कि लगातार घटता है। तो चलिए, मैंने एक ग्राफ बनाया था ना घनत्व और आयतन में, तो वही ग्राफ को देखिए आप लोग, यहीं पे देख लीजिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन। हम लोगों ने ऐसे ग्राफ बनाया था ना, ये एक्स अक्ष था, ये वाई अक्ष, इस पे ताप था जीरो एक दो तीन चार पाँच डॉट डॉट, हम लोग दस तक लेना है। तो इसमें आयतन का मैंने बताया था, तो ऐसे बताया था ना, आयतन का ऐसे ही ग्राफ खींचा था ना, ये आयतन का ग्राफ था, आयतन का ग्राफ ऐसे ही था ना। ये जो चार डिग्री सेल्सियस होता है इस पे क्या होता है, सबसे कम होता है ऐसे, ठीक। तो अब चलिए इसे कैलकुलेशन निकालिए आप, 10 डिग्री सेल्सियस से ला रहे हैं 0 डिग्री सेल्सियस पे, तो आयतन क्या हो रहा है, 10 डिग्री सेल्सियस पे क्या है भाई, यहां पे है। फिर जैसे 9 आएगा तो मान लीजिए यहाँ पे हो जाएगा, 8 आएगा यहाँ पे हो जाएगा, 7 आएगा यहाँ पे हो जाएगा, 6 आएगा यहाँ पे हो जाएगा, 5 आएगा यहाँ पे हो जाएगा, 4 आएगा यहाँ पे हो जाएगा, 3 आ रहा है तो जैसे बढ़ना शुरू कर दे रहा है, यहाँ पे बढ़ के आ जाएगा, 2 आएगा तो यहाँ पे बढ़ जाएगा, फिर 1 आएगा तो यहाँ पे बढ़ जाएगा, 0 आ रहा है तो यहाँ पे, यानी क्या कर रहे हैं कि 10 से 0 ला रहे हैं तो आयतन अधिक है, धीरे धीरे घट रहा है, घट रहा है। फिर क्या कर रहा है, जैसे 0 की 4 तक आए तो सबसे कम हुआ, फिर जैसे कम कर रहे हैं 3 2 कर रहे हैं, फिर बढ़ना शुरू कर गया।
इसका मतलब क्या हो रहा है, आयतन बड़ा है तो छोटा हो रहा है, यानी घट रहा है, और घट के फिर क्या रहा है, बढ़ रहा है। तो पहले घट रहा है फिर बढ़ रहा है, तो इसके हिसाब से ऑप्शन मारिए कि पहले कम होगा फिर बढ़ेगा, पहले कम होगा फिर बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर ए ही मिल गया, तो क्या सा सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्या, पहले कम होगा और फिर क्या होगा, बढ़ेगा आयतन। इतना क्लियर है, समझ में आना? आप डायग्राम याद कर लेंगे तो जो ताप देगा उसकी कंडीशन से आप बता देंगे कि आयतन क्या होगा, घनत्व क्या होगा। यहीं पे घनत्व की बात करते तो क्या होता, घनत्व भाई कम है तो बढ़ रहा है, अब बढ़ के चार डिग्री सेल्सियस सबसे अधिक होगा, फिर घटना शुरू कर देगा, तो घनत्व क्या होगा, दस से जीरो तक आएंगे तो क्या होगा, बढ़ेगा और फिर घटेगा, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही। कब घनत्व की बात करेगा तब। आयतन की बात करें तो आयतन क्या हो रहा है, पहले घट रहा है और फिर बढ़ रहा है। सबको समझ में आया? बहुत बढ़िया, नोट करिए इसे। बढ़ते हैं 28 नंबर क्वेश्चन की तरफ, तो फटाक से नोट करिए इसे। चलिए देखते हैं 28 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। कह रहा है कि एक, एक पीतल की छड़ को जस्ते की मापनी से मापा जाता है, मापा जाता है जो कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे यथार्थ तथा एक मीटर लंबी है। ठीक, उसकी देखी गई लंबाई 10 डिग्री सेल्सियस पे होगी, यानी एक तांबे का क्या है, छड़ है, और इसको एक दस्ते की छड़ से नापा जा रहा है। ठीक है, इसे नापा जा रहा है, ये जस्ता है और ये तांबा है, सॉरी तांबा नहीं पीतल है ना, पीतल है। इस पीतल की छड़ को इस दस्ते की छड़ से नापा जा रहा है। ठीक, और वो भी कितना है, इनकी जो लंबाई दिया है वो एक मीटर दिया है कि एक मीटर है भाई, नापा जा रहा है। तो कह रहा है कि 10 डिग्री सेल्सियस पे, यानी टी 10 डिग्री सेल्सियस किया जाए तब जो इस जस्ते द्वारा इस पीतल को नापा जाएगा तो उसकी कितनी लंबाई बताएगा। पीतल का दिया है आपका क्षेत्र, इसका रेखीय प्रसार गुणांक यानी अल्फा बी बराबर दिया है पीतल का, कितना दिया है तो जीरो दशमलव जीरो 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 उन्नीस, जीरो दशमलव जीरो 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 उन्नीस प्रति डिग्री सेल्सियस। और जिंक का दे दिया है रेखीय प्रसार गुणांक कितना, जीरो दशमलव जीरो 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 उनतीस, उनतीस प्रति डिग्री सेल्सियस। इसका रेखीय प्रसार गुणांक ज्यादा होता है, इसका कम होता है, ऐसे ही देखने में ही लग रहा है, जो दिया है उससे देखने में लग रहा है कि जो जस्ता होगा उसका रेखीय प्रसार गुणांक ज्यादा होगा और बीटा का क्या होगा, कम होगा। तो भाई ज्यादा होगा इसका, इसका कम होगा, तो नापेंगे तो जरूर कुछ अंतर होगा, ठीक ना। तो क्या करते हैं, पहले इसका निकालते हैं जस्ता का, जस्ता का दस डिग्री सेल्सियस पर लंबाई में वृद्धि, लंबाई में वृद्धि, लंबाई में वृद्धि। वहीं अल्फा बराबर डेल्टा एल बटा में एल डेल्टा टी होगा ना, तो डेल्टा एल निकालेंगे तो क्या होगा, अल्फा गुणे एल गुणे डेल्टा टी होगा ना। यही फार्मूला यूज करें तो डेल्टा एल बराबर कितना हो जाएगा, तो अल्फा यानी एल वन निकाल रहे हैं, ठीक है ना। पहले इसका निकालेंगे फिर इसका निकालेंगे और इन दोनों का अंतर देखेंगे कितना अंतर आ रहा है और उसको माइनस करेंगे एक मीटर यानी सौ सेंटीमीटर में से माइनस करेंगे, ठीक है। तब निकल के आएगी क्या कि कितना इसका प्रेक्षित माप होगा। तो चलिए एल वन निकालते हैं यानी एल निकालते हैं जस्ता का, तो कितना हो जाएगा, इसका अल्फा दिया है कितना, जीरो दशमलव जीरो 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 दो नौ गुणे एल का मान कितना है भाई, एल वन यानी प्रारंभिक कितनी है, सौ है, और गुणे डेल्टा टी दस है। चलिए गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, दस की पावर तीन, यानी जो दशमलव है दस एक दो तीन जीरो नौ, यानी जो दशमलव है तीन जीरो इधर खिसकेगा, यानी ये तीन जीरो गायब हो जाएंगे, दशमलव यहाँ पे आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो दो नौ, इतना मीटर की इतने की लंबाई में वृद्धि होगी इसके, ठीक है, एल वन जस्ते की। अब ऐसे निकालते हैं पीतल की, तो पीतल का कितना हो जाएगा, पीतल, पीतल की लंबाई में वृद्धि, पीतल की लंबाई में वृद्धि कितना हो जाएगी भाई, तो निकालते हैं एल टू, वो भी कितना हो जाएगा, तो वो भी होगा कितना, alpha B into delta R into L into delta T, यही होगा ना। इसका मान दिया है जीरो दशमलव जीरो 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 एक नौ और गुणे इसका है सौ और गुणे इसका है कितना दस, फिर वैसे इसमें भी तीन दशमलव कट जाएगा तो आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो एक नौ सेंटीमीटर, इतना आ गया। तो एल टू का मान इतना आ गया, एल वन का मान इतना आ गया। जो प्रेक्षित मान होगा यानी जो प्रेक्षित मान होगा वो कितना होगा भाई, तो प्रारंभिक में से अब घटाएंगे, इनका अंतर घटाएंगे, ठीक ना, वो भी यानी जो प्रेक्षित माप होगा, अब जब मापेंगे प्रेक्षित माप तब कितना होगा, तो भाई ये भी बढ़ रहा है ये भी बढ़ रहा है, तो पहले तो इनके बीच देख ले कि डिफरेंस कितने का है, यानी L one minus L two कर लेंगे और वो जो डिफरेंस निकलेगा तब उसको माइनस करेंगे सौ में से, ठीक ना, सौ में से यानी एक मीटर में से। तो पहले क्या करेंगे, प्रेक्षित माप कितना हो जाएगा सौ और माइनस, पहले तो इसका डिफरेंस निकालेंगे एल टू माइनस अरे L one minus L two का, तो सौ और माइनस एल वन का मान कितना है जीरो दशमलव जीरो दो नौ और माइनस जीरो दशमलव ये कितना है दिखाई दे रहा है इधर इधर से लिख रहे हैं सौ माइनस एल वन का मान है जीरो दशमलव जीरो दो नौ और इसका है कितना, जीरो दशमलव जीरो, जीरो दशमलव जीरो एक नौ, और इसको माइनस करेंगे तो सौ माइनस ये हो जाएगा कितना, जीरो दशमलव जीरो एक इतना आएगा। और इसको सॉरी ये ब्रैकेट लगा रहे हैं, इतना आएगा। और इसको बस इसको माइनस करेंगे तो आ जाएगा कितना, नौ दशमलव नौ नौ, यानी इतना जो प्रेक्षित माप होगा वो इतना होगा, ठीक है। उस जस्ते द्वारा 10 डिग्री सेल्सियस पे मापेंगे तो इतना आएगा नौ दशमलव नौ नौ सेंटीमीटर का। तो ऑप्शन की बात कर ले, सेंटीमीटर में दिया इसलिए सेंटीमीटर में सब निकाले हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन की बात कर ले 28 नंबर क्वेश्चन का, तो 28 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही हो जाएगा, option number D. Option number D क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा कितना, नौ दशमलव नौ नौ, ऑप्शन नंबर डी। इतना सबको समझ में आया? बस कुछ नहीं था भाई, जस्ते भी बढ़ेगा, इसका भी रेखीय प्रसार गुणांक होगा, इसका भी होगा। पहले इनमें डिफरेंस निकालेंगे कितना का होगा, तो पहले तो इनमें निकालेंगे कितने की वृद्धि होगी, तो एल्युमिनियम में इतना की होगी और पीतल में इतना की होगी, इन दोनों में कितना वृद्धि हो रही तो इसका अंतर निकालेंगे, तो वही अंतर निकालेंगे तो कितना आएगा, जीरो दशमलव जीरो एक की वृद्धि होगी। अब नापेंगे कि अब कितना इसका होगा, तो वही सौ में से माइनस करेंगे इतना, तो आएगा आपका आंसर नौ दशमलव निन्यानवे दशमलव नौ नौ, जो कि आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, डी सही है। इतना क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन की तरफ, इसको नोट करिएगा। चलिए देखते हैं उनतीस नंबर क्वेश्चन, सुनिएगा। कह रहा है कि एक इस्पात की छड़ तथा एक एल्मु-, एक अन्य एल्युमिनियम की छड़ का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ाने पर दोनों छड़ों की लंबाई में समान वृद्धि होती है। यानी जितना एल्युमिनियम बढ़ेगा उतना ही इस्पात बढ़ेगा, इसकी लंबाई में समान वृद्धि हो रही है, ठीक ना। तो कह रहा है कि यदि इस्पात की छड़ की लंबाई एक मीटर है तो एल्युमिनियम की छड़ की लंबाई लगभग है, लगभग है, ठीक ना। यानी एल्युमिनियम का दे रखा है, इस्पात की लंबाई दे रखा है, सॉरी इस्पात की लंबाई दे रखा है ना, मतलब एल एस दे रखा है, इस्पात की लंबाई दे रखा है एक मीटर, इसका दिया है आपका रेखीय प्रसार गुणांक भी कितना, ए एस दिया है कितना, एक दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव, एक दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव क्वेश्चन के अनुसार, ठीक है। और फिर जो एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम, ठीक ना, उसका दिया है, उसकी लंबाई तो पूछ रहा है, यानी ए एल की लंबाई पूछ रहा है, और इसका जो रेखीय प्रसार गुणांक है वो दे रखा है अल्फा का मान कितना, अल्फा एल का मान दे रखा है एक दशमलव सात एक, एक दशमलव सात एक गुणे दस की पावर दस की पावर माइनस फाइव डिग्री प्रति डिग्री सेल्सियस।
ये तो हम लोग को वैल्यू दे रखा है, इसको पूछ रहा है, लेकिन कंडीशन क्या रख रहा है भाई, दोनों में तो डेल्टा टी होगा वो तो समान ही होगा ना, 100 माइनस जीरो यानी 100 डिग्री सेल्सियस, दोनों को यही ताप दे दिया जा रहा है, तो डेल्टा टी तो वहीं रहेगा। फिर कह रहा है कि इसके जो लंबाई में वृद्धि हो रही है इन दोनों की, वो भी क्या हो रही है, दोनों में समान हो रही है, यानी जो डी डेल्टा एल एस है वो डेल्टा एल भी हो रहा है, यानी जितना एल्युमिनियम में वृद्धि हो रही है उतना ही किसमें वृद्धि हो रही है, इस्पात में भी हो रही है। इतनी बात समझ में आ रही है। चलिए देखिए निकालते हैं, अल्फा एस निकाल रहे हैं तो क्या होगा, डेल्टा एल एस बटा में एल डेल्टा टी होगा। यहां से एल इधर लेके जा ले, चले आए तो ए एस एल बराबर कितना होगा, डेल्टा एल एस बटा में डेल्टा टी होगा। चलिए इसको समीकरण एक मान लेते हैं। फिर वही एल्युमिनियम के निकालते हैं तो क्या होगा, ए एल बराबर क्या, यानी एल्युमिनियम अल्फा एल्युमिनियम बराबर क्या होगा, तो लंबाई में वृद्धि एल्युमिनियम की बटे में उसकी प्रारंभिक लंबाई एल्युमिनियम की, और क्या होगा तो डेल्टा टी होगा। इतना क्लियर है, यहाँ पे एस लिख दे रहे हैं इस बात की। अब इसका भी गुणा करेंगे तो alpha A L into L A L बराबर डेल्टा ए एल बटे में डेल्टा टी, यानी एल्युमिनियम की लंबाई में वृद्धि बटा में डेल्टा टी इधर आ गया। तो देखिए कह रहा है कि जो डेल्टा टी है दोनों में समान है, दोनों में, यानी इसको इक्वेशन बनाते हैं सेकेंड इक्वेशन, तो इसमें जो टी है ये समान है और इसके जो लंबाई में वृद्धि हो रही है जो, यानी जो डेल्टा एल एस हो रहा है वो डेल्टा ए एल हो रहा है, यानी इसके स्थान पे ये लिख सकते हैं, यानी ये वाला पोर्शन दोनों का क्या है, बराबर है। डेल्टा टी भाई आपस में बराबर ही है, डेल्टा ए एल और डेल्टा ए एल, यानी जो डेल्टा एल एस है और डेल्टा ए एल है वो भी आपस में क्या है, बराबर है, यानी इसका मतलब जो इसका दायां पक्ष है वो बराबर है, तो इसका इसका बायां पक्ष भी आपस में क्या होगा, बराबर होगा। यानी जो ए एस एल एस है, यानी जो ताप इस्पात का रेखीय प्रसार गुणांक और उसकी लंबाई का गुणा है वो बराबर होगा एल्युमिनियम के प्रसार गुणांक और उसकी लंबाई के। पूछ रहा है क्या, एल्युमिनियम की लंबाई, यानी इसको पूछ रहा है तो उसको उधर ही रहने दीजिए रहने दीजिए और इधर इसको ला दीजिए तो ए एस एल एस बटा में ए ए एल हो जाएगा, यानी रेखीय प्रसार गुणांक इस्पात का और उसकी लंबाई अब बटे में एल्युमिनियम का रेखीय प्रसार गुणांक, सबका मान दिया है। ए एस का मान दिया है कितना, एक दशमलव दो गुणे दस की पावर माइनस फाइव, और गुणे उसकी लंबाई कितना दिया है एक मीटर, बटे में ए एल का मान दिया है कितना, एक दशमलव सात एक गुणे दस की पावर माइनस फाइव, माइनस से फाइव माइनस से फाइव कैंसिल हो जाएगा और इसका कैलकुलेशन करेंगे तो कितना आएगा, एक दशमलव दो भागे एक दशमलव सात एक, तो इसको भाग करेंगे तो आपका आ जाएगा कितना आ जाएगा, देखिए आंसर आपको दिया है सेंटीमीटर में, 29 का ऑप्शन मिला है तो दिया है कितना सेंटीमीटर में, तो ये जो हम लोग का एक मीटर है इसको कर लेते हैं 100 सेंटीमीटर। देखिए और डिवाइडेड आसान हो जाएगा, यहाँ पे 100 कर लेते हैं, होगा ना। चलिए तो अब डिवाइड करना है, इसको गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा ना, दशमलव एक स्थान काट देगा और बटा में बचेगा एक दशमलव सात एक, इतना बचेगा। और इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा, दशमलव को हटाएंगे तो ऊपर नीचे 100 से गुणा करेंगे तो ये 1200 बटे में एक सौ इकहत्तर होगा। अब डिवाइड करते हैं, 1200 में भाग करिए 171 से तो आपका आ जाएगा कितना, 70। कितना आ जाएगा, 70, 70 सेंटीमीटर। ठीक है, तो जो एल्युमिनियम है वो कितना हो जाएगा, उसकी लंबाई में वृद्धि कितनी होगी, तो 70 सेंटीमीटर की। कितने की होगी, 70 सेंटीमीटर की। तो आपका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन की बात करें, ठीक है, 70 सेंटीमीटर, तो ऑप्शन की बात करें तो 29 का option B, option number B क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। इतना सबको समझ में आया, जो उसका ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, करेक्ट होगा, कितना, 70 सेंटीमीटर। आपका फॉर्मूला है यही, फॉर्मूला वही है सेम, बस इसका कंडीशन रखा है कि जो एल एस है वो ए एल के बराबर है, डेल्टा ए एल के बराबर है, यानी दोनों में जो लंबाई में वृद्धि हो रही है समान हो रही है, तो इसका मतलब, और तापमान तो समान दे रहे हैं, तो इससे निकालेंगे ये तो इतना आएगा, इसका निकालेंगे तो इतना, यानी ये जो है ये पोर्शन बराबर है आपस में, ये बराबर है, ये बराबर है, तो इसका दायां पक्ष बराबर है तो बायां पक्ष आपस में बराबर होगा, तो वही बराबर किए हैं और मान निकाले हैं। इतना क्लियर है, आया है 70 सेंटीमीटर, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी था करेक्ट। तो इसको नोट करिए, फिर देखते हैं इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, 30 नंबर का क्वेश्चन, और इस वीडियो को समाप्त करते हैं और अगले वीडियो में मिलते हैं इसके अगले अगले क्वेश्चन के साथ, ठीक है ना। तो चलिए इसको नोट करिए, फिर देखते हैं लास्ट क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं 30 नंबर क्वेश्चन, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा। तो सुनिए उसे, कह रहा है कि लोहे के एक गोले का 30 डिग्री सेल्सियस ताप पर आयतन 9 सेंटीमीटर क्यूब है, 200 डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म करने पर इस गोले का आयतन होगा, गोले का आयतन प्रसार गुणांक कितना रखिए, यानी आयतन प्रसार गुणांक दे रखा है, बीटा बराबर कितना दे रखा है, तो दिया है दो दशमलव सात गुणे दस की पावर माइनस फाइव, दो दशमलव सात गुणे दस की पावर माइनस फाइव प्रति डिग्री सेल्सियस। इसका जो प्रारंभिक आयतन भी है वो दे रखा है 9 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। टी वन और टी टू की वैल्यू दे रखा है, टी वन का दिया है कितना, 30 डिग्री सेल्सियस, हाँ 30 डिग्री सेल्सियस, और टी टू का दिया है कितना, तो 200 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जा रहा है तो 200 डिग्री सेल्सियस। तो इसे निकाल देंगे डेल्टा एल तो कितना हो जाएगा? 200 माइनस तीस कितना हो जाएगा? 170 डिग्री सेल्सियस। बीटा का मान दिया है, वी का मान दिया है, डेल्टा टी का मान दिया है, उसके आयतन में वृद्धि पूछ रहा है ना, यानी डेल्टा वी का ही मान क्या कर रहा है, पूछ रहा है। क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का फॉर्मूला होता है डेल्टा वी बटा में V delta T. Delta V का मान निकालना है तो डेल्टा वी बराबर क्या हो जाएगा, डेल्टा वी बराबर क्या हो जाएगा, तो बीटा गुणे वी गुणे डेल्टा टी। चलिए सबका मान रखिए तो हो जाएगा कितना, डेल्टा वी बराबर कितना हो जाएगा, तो बीटा का मान कितना है, बीटा है ना, तो बीटा का मान कितना है दो दशमलव सात गुणे दस की पावर माइनस फाइव गुणे वी का मान कितना है नौ, तो चलिए नौ रखते हैं यहाँ पे, गुणे डेल्टा टी का मान कितना है एक सौ सत्तर, तो रखते हैं एक सौ सत्तर। अब सबको कैलकुलेट करिए, सबको कैलकुलेट करिए, दो दशमलव सात गुणे नौ और गुणे एक सौ सत्तर, ठीक है, इतना गुणा करेंगे तो आपका आ जाएगा कितना, और भाग अब और क्या करेंगे, भाग कर देंगे एक लाख से, क्या करेंगे एक लाख से भाग कर दें डायरेक्ट, क्योंकि इसका पॉइंट पावर में नहीं दिया है ये, नहीं तो इसका भी गुणा करके इसका गुणा करते हैं जितना आता फिर पावर लगा के कर देते हैं, फिर भाग करते हैं, ठीक है, गुणा करने के बाद भाग कर देते हैं एक लाख से, तो आपका आ जाएगा कितना, जीरो दशमलव जीरो चार एक, जीरो दशमलव जीरो चार एक सेंटीमीटर, सॉरी हाँ सेंटीमीटर क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब। तो जो उसके आयतन में वृद्धि होगी वो होगी कितना, तो जीरो दशमलव जीरो चार एक सेंटीमीटर क्यूब की वृद्धि होगी। तो ऑप्शन की बात कर ले तीस का, तो ऑप्शन आपका कौन सा मैच कर रहा है, जीरो दशमलव जीरो चार एक, जीरो दशमलव जीरो चार एक, ऑप्शन नंबर ए मैच कर रहा है ना, बी जो है जीरो नहीं दिया है, जीरो दशमलव चार एक दिया है, हम लोग का है कितना है जीरो दशमलव जीरो चार एक, यानी तीस का ऑप्शन नंबर कौन सा मैच किया, ऑप्शन नंबर ए, तो ए आपका क्या है, करेक्ट है, ठीक है। देखिए इसमें का उन्नीस नंबर सवाल छूट गया है तो उसको अगले वीडियो में देख लेंगे, ठीक है, उसको अगले वीडियो में देख लेंगे। तो ये रहा इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन जो उन्नीस नंबर का छूटा है, उसे देखेंगे, अगले वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। तो अब तक अगर आपको सोल्यूशन पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों में शेयर करिए, और जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें और ऑल नोटिफिकेशन का ऑप्शन ऑन कर लें। इससे क्या होगा कि जैसे भी जो भी जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले।